दमश्कार स्वामी संजय नारायन योगा ध्यान हेल टिप्स में मैं आपका सवगत करता हूँ आज हम बात करेंगे ला इलाज बीमारिया जितनी भी है चाहे वो कैंसर हो हार्ट प्रॉब्लेम हो डाइबेटीज हो किड्नी हो कोई भी प्रॉब्लेम हो वो निस्वर्ग उपचार से ठीक हो सकता है इसके लिए आपको मेरा जो ये वीडियो है इसके नीचे लोगो है जिसमें ओ लोगो में मेरा फोटो है ओ फोटो को अगर आप क्लिक करते हैं तो मेरा चानल खुल जाएगा मेरे चानल पर अगर जाते हैं तो अपलोड वीडियो आएगा उसको अगर खोलते हैं अपलोड वीडियो को क्लिक करते हैं तो वो ओपन हो जाएगा उसमें वीडियो मिलेंगे जिसमें डायेट का वीडियो है पर हेज क्या ना खाए यह भी एक वीडियो है जो आप देख सकते हैं एक डायेट प्लान से कैंसर तक ठीक होता है हार्ट प्रॉब्लेम, किड्नी प्रॉब्लेम, ब्लड प्रिशर, डायबेटीज यह तक ठीक हो सकता है ऐसा यह डॉक्टर साब का डायेट प्लान है निसर गोपचार से है यह, जिसमें आपको कोई भी रिस्क नहीं है क्योंकि परमात्मा की चीज़े है सब नेचर और परमात्मा कभी धोका नहीं देता कोई उसमें केमिकल नहीं होता उसे में आप एक वीडियो और देख सकते हैं एक जीवित घटना फरिदाबाद के एक डॉक्टर है, बहुत बड़े डॉक्टर है उनका कैंसर तक ठीक हो गया यह, जीवित घटना का वीडियो पर आप देख सकते हैं वाइरस पर वीडियो देख सकते हैं कि वाइरस क्या होता है और वाइरस से हच्जारो लोग कैसे ठीक हुए है उसी में आपको एंटीबॉडि का वीडियो मिलेगा कि हम अगर बीमार गिरते हैं तो एक्ट्योल में परमात्मानी ही हमारी भीतर एंटीबॉडि सेल एंटीबॉडि दीवी है जो मतलब भीतर की एक बॉडि जिसे कहे कार की भाशा में अगर हम कहना चाहे तो जिस तरह से कार को चार पहिये होते है और पाचवा पहिया स्टेपनी दी होती है कि जब आपका सफर चल रहा हो तो उस सफर में अगर गलती से एक चक्का पंचर हो जाता है कर सकें, सफर में रुकावट ना आए इसके लिए वो कमपनी ने स्टेपनी दी होती है उसी तरह से परमात्मा ने हमारे भीतर भी एंटी बॉडि दी है स्टेपनीय दी है जिसे कोलाइट्रियल आर्टीज कहा जाता है उस एंटी बॉडि से हम ठीक हो सकते कैसे तो उसी के लिए ये डायेट प्लैन है इसको आपको समझना होगा और वेक्ति के हिसाब से डायेट प्लैन है दीन चरिया है वेक्ति के प्रॉब्लेम के हिसाब से डायेट प्लैन और दीन चरिया है अगर आपको बुखार है या बुखार आता है तो उसका भी डायेट प्लैन है फ्लिव डायेट का वो भी वीडियो आपको उसमें मिल जाएगा जिससे आपका बुखार उस डायेट प्लैन से तीन दिन में बैठ जाता है 22 गंटे में वो बुखार बैठ जाता है पहले दिन से ही रिजर्ट शुरू होता है बिमारी कोई भी हो चाहे कैंसर हो, हार्ट हो या बुखार हो आप करके देखे ये वीडियो देखे एक बार डॉक्टर साब का इस पर बहुत बड़ा रिसर्च है बहुत हज्जारों लोगों के अनुभाव है आप देख सकते हैं ये वीडियो और इससे आप लाब ले सकते हैं वात, और्थ्राइटीज या गठिया जिसे कहें या जोडों का दर्द इसका भी वीडियो सीरीज में उपलब्द है और आखों का स्वास्तिय आखों का चस्मा कैसी उतारे यह भी वीडियो आप देख सकते और अस्तमा का भी वीडियो किसी को अगर सरदर्द है माइगरेन है तो वह भी बैट्टा है वो कैसे उसका भी वीडियो आपको देखने को मिलेगा मेरी चैनल पर किसी को ग्यास का प्रॉब्लेम है पेट में ग्यास होती है पेट में दर्द होता है लूज मोशन है उसका भी वीडियो आपको देखने को मिलेगा इसमें मेरा चैनल है स्वामी संजे नारायन योगा ध्यान हेल टिप्स इस चैनल पर आप पहुशते हैं तो उपर आपको होम ल कि खा मिलेगा उसके बाजू में प्लेइलिस्ट है अगर प्लेइलिस्ट ओपन करते है आप उस प्लेइलिस्ट को क्लिक करके प्लेइलिस्ट में अलग अलग वीडियो के प्लेइलिस्ट है अपने मन पसंद का वीडियो देखकर लाब ले सकते हैं या आप अगर मिलते हैं ज वो व्यक्ति की पूरी दीनचरिया बैठाई जाती है जिससे वो व्यक्ति स्वस्त हो जाता है 24 घंटे से शुरू हो जाता है उसका रिजल्ट और वह उस धंग से अगर जीता है तो जीवन भर स्वस्त रह सकता है देखे जरूर और लाब ले और औरों तक भी यह जानकरी शेयर करे और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए अगर आपको लगता है कि वीडियो अच्छा है या सच में अच्छा काम हो रहा है तो स्वास्त को फैलाए यह जो स्वास्त मिशन है इसमें अपना भी योग उपर आइकार्ड में अलग अलग वीडियो के प्लेलिस्ट दिये हैं जिसके नाम दिये हैं उस हिसाब से आप वो प्लेलिस्ट खोलके वो वीडियो देख सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी अलग अलग वीडियो के प्लेलिस्ट दिये हैं जो आप देख सकते हैं अपन मिसुर्ग उपचार से स्वास्त पाए और औरों को भी स्वास्त दिलाए पहले खोज स्वास्त बने और स्वर्ग यहां हो सकता है हर व्यक्ति स्वास्त हो सकता है और लोग हो रहे है अनुभो लेकर देखे और इसमें रिस्क कुछ भी नहीं है जीवन की घड़ी बेतर ढंग स चलानी है प्रयोक करके देखे बस करना तो इतना है अपने आपको समय थोड़ा देना होगा समय निकालना होगा दीनचरिया बैठानी होगी खुद को बदलना होगा लाइफस्टाइल को बदलना होगा आदतों को बदलना होगा आदतों को छोड़ना होगा फिर देखे कितनी क अनुहो से बता रहा हूँ